तो दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ ज्योग्राफी का एक बड़ा ही अच्छा टॉपिक, हिमालय। आपके दिमाग में कभी ना कभी और कहीं ना कहीं ये आया होगा कि हिमालय बना कैसे, हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, हिमालय से इतनी सारी नदियाँ निकलती कैसे, हिमालय में इतनी सारी ऊंची ऊंची चोटियाँ हैं, माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, नंगा पर्वत, गॉडविन ऑस्टिन और वगैरह वगैरह। तो इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, सबसे पहले क्वेश्चन। तो आइए जानते हैं, मेरे इस चैनल पर बने रहिए, मेरे वीडियो के साथ बने रहिए, आपको सारी हिमालय की जानकारियाँ प्राप्त होगी। तो पहले देखते हैं कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई। सर्वप्रथम हम जानते हैं पृथ्वी पहले एक थी, सभी महाद्वीपें एक साथ जुड़ी हुई थी, जिसको हम लोग, ये सारी महाद्वीपें जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पेंजिया। और इसमें चारों ओर महासागर थी जिसे हम लोग कहते हैं पैंथालासा। जब इसमें आंतरिक दबाव आया और कुछ आरोपित बल इस पर लगी तो ये जो पेंजिया है दो भागों में टुकड़ा हो गई, मतलब दो भागों में बट गई, ये दो भागों में बट गई। और ये पैंथालासा जो इसे पानी था, महासागर था, वो बीच में आ गई और कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट में टूट गई, यानी महाद्वीप महाद्वीप में टूट गई। तो जो ऊपर वाले हिस्से हुआ उसको हम लोग बोलते हैं अंगारा लैंड, और नीचे वाले भाग को कहते हैं हम लोग गोंडवाना लैंड। हमारा भारत गोंडवाना लैंड का एक हिस्सा है। तो सर इससे रिलेटेड क्या है सर, हिमालय का रिलेटेड है, आपको पहले बेसिक जानना पड़ेगा, उसके बाद आगे की ओर जानकारी प्राप्त होगी। तो इससे हुआ क्या, देखिए ये जो पेंजिया और पैंथालासा जो सागर थी, आरोपित बल हुई, अंगारा लैंड टूट गया, गोंडवाना लैंड टूट गया। इससे रिलेटेड क्या है सर, हिमालय से रिलेटेड है। आप देखिए जो यहाँ पर अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड अलग हुई, तो यहाँ पर एक और यहाँ दो प्लेटें का निर्माण हुई। पहले से ही प्लेट थी, जब ये टूटने से पहले ही, मतलब जब ये आरोपित बल ना हुआ था उससे पहले ही बहुत बड़ी बड़ी प्लेटें थी। तो एक का नाम था यूरेशियन प्लेट और एक का नाम था, ये बड़ी बड़ी प्लेटें हैं इसीलिए इसकी जानकारी जानना बहुत ज़रूरी है। छोटी छोटी प्लेटें तो बहुत सारी हैं। और एक का नाम था आपका जाके इंडो Australian plate, Indo Australian plate. तो इसमें क्या हुई सर, जब इस पर बल आरोपित हुआ ना तो ये दो भागों में टूट गई, अंगारलैंड और गोंडवाना में, और जो जो प्लेटें थी आपस में टकरा गई। जब आपस में टकराई, मान लीजिए ये आपका जाके क्या है, यूरेशियन प्लेट है, मान लीजिए ये क्या है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है। जब ये दोनों आपस में टकराएगी, जब आपस में ये दोनों टकराएगी तो ये जो टकराएगी तो इसके बीच से क्या निकला, जो उसमें मौजूद अवशेष, अवसाद जो जो थे वो ऊपर की ओर उठने लगी, धीरे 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 ऊपर की ओर उठने लगी। बाद में जाकर ये हिमालय का रूप ले ली, बड़े ऊंचे पर्वत का रूप ले ली, जिसको हम लोग हिमालय के नाम से जानते हैं। तो हम लोग क्या इसे वलित पर्वत भी बोल सकते हैं? जी, हम इसे वलित पर्वत, वलित नवीन पर्वत भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये टकराई, ये टकराई, दोनों प्लेट टकराई तो क्या किसका निर्माण हो रहा है, और अभी भी निर्माण हो रहा है। अभी भी भीतर में बहुत सारी प्लेटें आपस में टकराती है और बहुत सारे अवसाद निकालती है और धीरे धीरे हिमालय की ऊंचाई को बढ़ाती है। इसी कारण, यही कारण है कि माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई में कभी वृद्धि होती जा रही है और निरंतर वृद्धि धीरे धीरे होती जा रही है। आप ही देखिए, ये कोई एक ईंट है, ये दूसरा ईंट है, जब आपस में टकराएगी तो जो आपस में जो सामने रहेगी वो टकरा के उठ जाएगी फटाक से, ठीक है। और जो लास्ट का पोजीशन था ये वाला और इधर का पोजीशन, उसमें भी तो कुछ भूकंप की तरह मतलब कुछ तो आरोपित होगा ना उसमें भी, तो उसमें भी हलचल हुई और हलचल होने के बाद ये लोग जो पीछे में तरफ थे वो कहीं पठार का रूप ले ली, कभी मैदान का रूप ले ली। इस तरह हिमालय का निर्माण हुआ, हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई, तो आपको आंसर देना पड़ेगा कि यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जब आपस में टकराती है या जब टकरा गई थी तो उस समय जो अवसाद निकले थे वही हिमालय का रूप ली और अभी तक अवसाद निकलते जा रहे हैं आपस में जब प्लेटें टकराती है और धीरे धीरे हिमालय की ऊंचाई को बढ़ाती है। दोस्तों, हमने देखा कि हिमालय की उत्पत्ति कैसे हुई। जब यूरेशियन प्लेट और इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट आपस में जब टकराई तो उससे जो अवशेष निकली, जो वलित वलित होकर फोल्ड होकर ऊंचे ऊंचे पर्वत का निर्माण हुई, जिसको हम लोग हिमालय का नाम रखते हैं और हिमालय उसे कहते हैं। अब हिमालय की विस्तृत जानकारी आपको मैं दूंगा कि हिमालय का विस्तार कैसे है, कहाँ है, क्यों है, कैसे नहीं है। आइए देखते हैं कि हिमालय का विस्तार अब देखते हैं। तो हिमालय का विस्तार पूरे भारत में उत्तर की ओर है और ये पश्चिम से लेकर पूरब तक लगभग 2500 किलोमीटर में फैला हुआ है। 2500 किलोमीटर में ये फैला हुआ है पश्चिम से लेकर पूरब तक। इसकी औसत ऊंचाई, मतलब हिमालय की औसत ऊंचाई 6000 मीटर है। एवरेज हाइट 6000 मीटर है। हिमालय की चौड़ाई की बात की जाए तो हिमालय की चौड़ाई सभी जगह अलग-अलग है। पश्चिम की तरफ थोड़ा मोटे है, मतलब चौड़ाई ज़्यादा है, और जैसे जैसे पश्चिम की ओर आएंगे, अरुणाचल प्रदेश की तरफ आ जाएंगे तो इसकी चौड़ाई कम हो जाएगी। कश्मीर के क्षेत्र में 400 किलोमीटर, और जैसे जैसे हम लोग यहाँ पर आएंगे अरुणाचल प्रदेश में तो इसकी चौड़ाई 150 किलोमीटर हो जाएगी। अब देखते हैं हिमालय पर्वत क्षेत्र को उत्तर से दक्षिण की ओर में मुख्यतः तीन भागों में बटा है। पहला भाग को हम लोग बोलते हैं ट्रांस हिमालय, जिसको हम लोग हिंदी में बोल सकते हैं हिमालय पार की पर्वत श्रेणियां। दूसरा हिमालय, और एक है तीसरा में पूर्वांचल पहाड़ी, पूर्वांचल की पहाड़ियाँ। मुख्यतः हिमालय को यही तीन भागों में बांटा गया है, उत्तर से दक्षिण की दिशा की ओर। अब इसमें भी हमको पढ़ना है ट्रांस हिमालय में क्या आता है, हिमालय में क्या क्या आता है, पूर्वांचल पहाड़ियाँ में क्या आता है। ज्योग्राफी को आप लोग ना हंसते खेलते पढ़िए, भ्रमण करते करते पढ़िए, सोचिए हमें वहाँ चल गया हूँ, मैं मैं वहाँ जा रहा हूँ, मैं घूम रहा हूँ। ड्रीम, सपना में देखिए ज्योग्राफी को, तब आप लोग समझ पाइएगा ज्योग्राफी। ज्योग्राफी एक इतना अच्छा सब्जेक्ट है, बड़ी रुचिकर सब्जेक्ट है, दिल से यदि ले लीजिएगा तो ज्योग्राफी आपका हो जाएगा। पृथ्वी को एब्जॉर्ब करने का एक शक्ति है ज्योग्राफी विषय में। पृथ्वी की अनेक अनेक जानकारियां प्राप्त होती है ज्योग्राफी से।
चलिए अब देखते हैं हिमालय के पूरी जानकारियाँ। पहले हम लोग देखेंगे ट्रांस हिमालय, बाद में देखेंगे हिमालय और लास्ट में देखेंगे पूर्वांचल की पहाड़ियाँ। ट्रांस हिमालय के अंतर्गत कौन सी पर्वत श्रेणियाँ आती हैं? तो पहला में आती है सबसे इंपॉर्टेंट पर्वत श्रेणियाँ काराकोरम। इसको हम लोग काराकोरम पर्वत श्रेणियाँ कह सकते हैं, जो ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आती है। सेकंड में देखेंगे हम लोग लद्दाख पर्वत श्रेणियाँ भी इसके अंतर्गत आएगी। तीसरा में देखेंगे ज़ांस्कर, ये पर्वत श्रेणियाँ भी ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आएगी। और लास्ट में देखेंगे कैलाश पर्वत श्रेणी। और बहुत सारी पर्वत श्रेणियाँ पाई जाती है, जैसे पीर पंजाल हो गया, ईटीसी। किसमें पाई जाती है? ट्रांस हिमालय में। ये सब इंपॉर्टेंट है, ये सब की जानकारी आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काराकोरम पर्वत श्रेणी के अंतर्गत ही हमारा क्या आता है, केटू गॉडविन ऑस्टिन, जो कि 8611 मीटर ऊंचा है, जो कहाँ पर है? पाक अधिकृत भूमि में है, पोक में है। कंचनजंगा हमारा का सिक्किम में है। ट्रांस हिमालय के अंतर्गत काराकोरम, लद्दाख, ज़ांस्कर, कैलाश पर्वत श्रेणियाँ इत्यादि इत्यादि पर्वत श्रेणियाँ आती हैं, जिनमें से काराकोरम में बहुत सारी ऊंची ऊंची चोटियाँ पाई जाती है, जैसे केटू हो गया जिसको गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानते हैं, ग्रेसर ब्रह्म हो गया जो चीन में है, और लद्दाख, लद्दाख में भी पाई जाती है छोटी मोटी ऊंची ऊंची चोटियाँ, ज़ांस्कर हो गया, कैलाश पर्वत श्रेणियाँ। कैलाश पर्वत श्रेणियाँ मुख्यतः तिब्बत और चीन के भूमि क्षेत्र में है, उनके क्षेत्र में आता है। और हम लोग जानते हैं कि कैलाश श्रेणियाँ में बहुत सारी हिमालय नदियों का उद्गम स्थल भी है, जैसे कि ब्रह्मपुत्रा नदी का उद्गम स्थल वहीं पर है, सतलज नदी का भी है, सिंधु नदी का भी है। ये सब नदियाँ का उद्गम स्थल कैलाश पर्वत श्रेणियाँ से ही है। अब देखते हैं हिमालय सेकंड में। अब देखते हैं हम लोग हिमालय। हिमालय का भी बहुत सारी पर्वत श्रेणियों में बांटा गया है, जैसे कि पारा है वृहद हिमालय, सेकंड में है निम्न हिमालय या हिमाचल हिमालय या लघु हिमालय या मध्य हिमालय। और तीसरा जो बच गया वो है शिवालिक। हिमालय को भी तीन पर्वत श्रेणी में बांटा गया है और इनके इन तीनों को भी फिर से इसके अंतर्गत क्या-क्या होती है उनके बारे में भी जानेंगे। उनके अंदर कौन-कौन सी पर्वत चोटियां हैं उनके बारे में भी जानकारी लेंगे। तो आइए देखते हैं सबसे पहला बृहद हिमालय के बारे में। ये है हमारा, ये हमारा पश्चिम से लेकर पूर्व दिशा की ओर हिमालय बटा हुआ है और पहले भाग को हम लोग बृहद हिमालय के नाम से जानते हैं, सेकंड वाले को निम्न और तीसरे वाले को लघु हिमालय या हिमाचल सॉरी तीसरे वाले को शिवालिक हिमालय के नाम से जानते हैं। और ये हमारा उत्तर से दक्षिण की ओर में सबसे दक्षिणतम बोलेंगे हिमालय का पार्ट कौन सा है, तो क्या बोलेंगे हम लोग, शिवालिक है सर। और ये काफ़ी कमज़ोर होती है शिवालिक। बोली कैसे, जब हिमालय का निर्माण हो रहा था तो सबसे पहले मजबूत वाले भाग को हम लोग बृहद हिमालय के नाम से जानते हैं। ये सारी बहुत हिमालय मतलब बहुत सारी कठोर मजबूत चट्टान अवसाद से बनी है। बाद में जाकर छोटे मोटे अवसाद के रूप में टूटी तो बीच में हम लोग को निम्न हिमालय या मध्य हिमालय या लघु हिमालय बोल सकते हैं। और अंततः बृहद हिमालय और निम्न हिमालय के जो बचे हुए अवसाद थे तो उनसे शिवालिक हिमालय का निर्माण हुआ, जो काफ़ी कमज़ोर होती है उन दोनों के मुकाबले। और हमेशा सुनते हैं ना लैंडस्लाइड होता है, लैंडस्लाइड शिवालिक हिमालय में ही होता है। यहीं पर भूस्खलन होता है हिमालय का सबसे ज़्यादा, क्योंकि ये बहुत काफ़ी कमज़ोर होती है, इसलिए शिवालिक में लैंडस्लाइड की घटना होती रहती है। अब देखते हैं हिमालय का पहला पार्ट बृहद हिमालय, जिसको महान हिमालय के नाम से भी जानते हैं और हिमाद्री के नाम से भी जानते हैं। अब बोलेगा सर बृहद हिमालय को महान क्यों बोलते हैं? महान इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमारा जो सबसे ऊंचा चोटी है पूरे वर्ल्ड का माउंट एवरेस्ट, वो इसी ही बृहद हिमालय के अंतर्गत आता है, जिसकी ऊंचाई लगभग आठ हजार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स है, जो बृहद हिमालय के अंतर्गत आता है, इसीलिए हम इसको महान हिमालय के नाम से जानते हैं। अब बोलिएगा सर इसको हिमाद्री के नाम से भी जानते हैं? जी सर, इसको हिमाद्री के नाम से भी जाना जाता है। बोलिएगा क्यों? क्योंकि इसमें हिम यानी कि बर्फ आच्छादित है और इसके अनवरत मतलब लगातार बर्फ ही बिछा हुआ है, जिस कारण हम लोग का नदी का उद्गम स्थल भी कह सकते हैं। जैसे यमुनोत्री, गंगनो, गंगोत्री, ये सब क्या है? नदी का उद्गम स्थल है। और ये सदा नीरा नदियाँ हैं, हमेशा बहते रहती है। ग्लेशियर पिघल पिघल कर पिघल पिघल कर पानी के रूप में बहकर नदियाँ में जाती है, इसलिए कभी सूखती नहीं है ये सब नदियाँ। और बृहद हिमालय के अंतर्गत ही कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दर्रा भी पाई जाती है, जैसे नाथुला दर्रा, शिपकिला दर्रा और बहुत सारे ऐसे दर्रा पाई जाती है। दर्रा किसे कहते हैं सर? पॉइंट वाली बात। मान लीजिए एक पहाड़ है, ये पर्वत है, इसके बगल में एक और ऐसा पर्वत है। अब जो इसके वाले और इसके वाले भाग में जो मान लीजिए दो पर्वत है, जो इनके बीच के जो यहाँ पर जो बनेगी, मान लीजिए पर्वत है, यहाँ पर भी पर्वत है, तो ये वाले इलाका में जो हमको पार होना, उस पार होना है, तो कैसे होंगे? तो इसके जो बीच में एक संकीर्ण रास्ता बना होता है, पतला, जिससे आदमी आर पार हो सकता है, उसी को हम लोग दर्रा बोलते हैं। तो ये सब इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट दर्रे बृहद हिमालय के अंतर्गत ही पाया जाता है। बृहद हिमालय में ऊंची ऊंची चोटी पाई जाती है क्या सर? जी, बृहद हिमालय में ऊंची ऊंची चोटी पाई जाती है। बृहद हिमालय की औसत ऊंचाई लगभग 6000 मीटर है और इसमें बहुत सारी ऐसी ऐसी ऊंची चोटी जो 8000 के पार है, कोई 7000 के पार है, लेकिन जब उसको एवरेज निकाला गया तो 6000 मीटर निकला। तो हम लोग पश्चिम की तरफ देखेंगे, एक नंगा पर्वत है जिसकी ऊंचाई 8126 मीटर है और पश्चिम दिशा से होकर हम लोग जब पूरब की दिशा में जाएंगे तो वहाँ अरुणाचल प्रदेश में एक नामचा वर्मा नामक ऊंची चोटी पाई जाएगी जिसकी ऊंचाई 7756 मीटर है। ऐसा में यदि आपको कहा जाए कि सर इस बृहद हिमालय में सबसे ऊंची चोटी क्या है, तो क्या बोलिएगा आप? तो बोलिएगा सर सबसे ऊंची चोटी जो यहाँ पर एक सिक्किम आएगा, एक राज्य है यहाँ पर, उसमें एक पहाड़ है, बहुत ऊंचा पहाड़ है जिसका नाम क्या है?
जिसका नाम कंचनजंगा, जिसकी ऊंचाई आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर है। तो क्वेश्चन बनेगा, क्या क्वेश्चन बना कि बृहद हिमालय में पश्चिम की तरफ, पश्चिम की तरफ सबसे ऊंची चोटी नंगा पर्वत, पूरब की तरफ भारत में अवस्थित क्या है? नामचा बरवा, और सबसे ऊंची चोटी क्या है? तो कंचनजंगा। कितना ऊंचाई है? आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर। अब क्वेश्चन बनेगा कि हिमालय का सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है, तो क्या बोलिएगा? तो आपको उस टाइम बोलना पड़ेगा कि बृहद हिमालय अवस्थित कंचनजंगा वो ऐसी चोटी है, कंचनजंगा एक ऐसी चोटी है जो सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन आपको स्पेशल पूछा गया कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी क्या है, तो उस टाइम आपका आंसर होगा माउंट एवरेस्ट। फिर क्वेश्चन घुमा के पूछेगा कि भारत में अवस्थित बृहद हिमालय के अंतर्गत वो कौन सी ऊंची चोटी है, तो आपका आंसर होगा कंचनजंगा, सिक्किम वाला। और क्वेश्चन यदि पूछे कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी क्या है, तो आपको पोक का, पोक में अवस्थित पाकिस्तान में अधिकृत है, क्या है? गॉडविन ऑस्टिन, वो ऊंची चोटी है। अब देखते हैं हिमालय का दूसरा पार्ट, हिमाचल या लघु हिमालय, जिसको निम्न हिमालय के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों पहले हम लोगों ने पढ़ा हिमालय में बृहद हिमालय यानी कि महान हिमालय पढ़ा। सेकंड जो है ये है क्या? हिमाचल यानी कि लघु हिमालय है। इसकी चौड़ाई मतलब भारत में कितनी चौड़ाई में फैली हुई है, तो लगभग एवरेज निकाला गया है तो 50 किलोमीटर के क्षेत्र में ये फैली हुई है। कौन? लघु हिमालय, हिमाचल हिमालय या निम्न हिमालय। तो इसमें भी तो बहुत सारी ऊंची ऊंची चोटियां पाई जाएगी, पाई जाती है, लेकिन इसका एवरेज ऊंचाई जानते हैं कितना है? इसका एवरेज ऊंचाई लगभग, इसका हाइट है एवरेज सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर के आसपास। और पता है इसमें बहुत सारी श्रृंखलाएं पाई जाती है, जैसे कि पीर पंजाल, धौलाधर, महाभारत, इत्यादि श्रृंखला यहीं पर पाई जाती है। और मज़े की बात है कि हम लोग जो जाते हैं गर्मियों के दिन में घूमने के लिए, मनाली, कुल्लू, कांगड़ा, टूरिस्ट प्लेस जाते हैं ना, सारे टूरिस्ट प्लेस कहाँ पर है? हिमाचल हिमालय में। तो आज के बाद दोस्त यदि पूछेगा कि चलो भाई जाते हैं घूमने के लिए समर वेकेशन, कहाँ जाना है? अरे चलना निम्न हिमालय। दोस्त भी कंफ्यूज होके टेंशन में आ जाएगा, ये लघु हिमालय क्या है भाई, निम्न हिमालय क्या है? अब बे उसको बाद में समझाओ कि जो तुम जाते हो कुल्लू हिमालय, कांगड़ा हिमालय कहाँ पर अवस्थित है? इसी हिमाचल हिमालय में भी अवस्थित है। ज्योग्राफी बड़ी अच्छा चीज़ है, घूमते जाइए आप लोग, कांगड़ा चले जाइए, कुल्लू चले जाइए, अपने आप में समझिए अरे हम कहाँ आए हैं, अरे हम तो हिमालय का पार्ट में आए हैं। अरे हिमालय का कौन सा पार्ट में आए हैं? लघु हिमालय में आए हैं। बस हंसते खेलते आपको ज्योग्राफी याद हो जाएगा। तो तीसरा हिमालय का तीसरा पार्ट शिवालिक। शिवालिक नीचे वाला है जो दक्षिण की ओर हिमालय का एक पार्ट है शिवालिक। ये कमजोर होता है क्योंकि बृहद हिमालय और बीच में जो लघु हिमालय उनके अवसादों से बना है, इसलिए ज़्यादा ये मजबूत नहीं होते हैं। लैंडस्लाइड यहीं पर ज़्यादा होते हैं। हिमाचल हिमालय और शिवालिक के बीच में बहुत सारे यहाँ खाई है, बहुत सारे घूमने के प्लेसेस थे। तो इस जगह जो पश्चिम की तरफ होता है उसको हम लोग दून बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दून। और जो शिवालिक में जो पाई जाती है, मान लीजिए कोई खाई पाई जाती है, कोई गड्ढा गहराई मिलती है, तो उस पूरब वाले साइड को हम लोग क्या बोलते हैं? द्वार बोलते हैं। इसी तरह उत्तराखंड में है देहरादून, पाटली दून, ऐसे ऐसी जगह है जो पश्चिम की तरफ है उसको दून बोलते हैं। अब बात रही द्वार पूरब की तरफ, उसको जैसे कि हरिद्वार, दोनों उत्तराखंड में अवस्थित है, लेकिन पूरब की तरफ हरिद्वार और पश्चिम की तरफ पाटदून, देहरादून इत्यादि बसा हुआ है। अब अंततः लास्ट में हिमालय का एक पार्ट बच गया था पूर्वांचल, तीसरा पार्ट पूर्वांचल हिमालय। आखिर पूर्वांचल हिमालय क्या है? पूर्वांचल हिमालय कुछ नहीं दोस्त, जो हम लोग का हिमालय जो पश्चिम से होकर पूरब की ओर जा रहा था इस लाइनिंग में, तो यहाँ से एक जगह ब्रेक मारती है और इसका रास्ता ऐसे होते जाते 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 यहाँ से मुड़ जाती है, उसी को पूर्वांचल हिमालय बोलते हैं, जिसके अंतर्गत मेघालय में गारो खासी जयंतिया की जो पहाड़ी है, पर्वत है, वो इसी के अंतर्गत आता है। इसमें भी बहुत सारी ऊंची ऊंची चोटी पाई जाती है, लेकिन गारो खासी जयंतिया इनमें से इम्पोर्टेंट है। हम लोगों ने देखा अभी हिमालय क्षेत्र का विस्तार। अब विस्तार तो हम लोग देख लिया उत्तर से दक्षिण की तरफ से। अब इसको पूरब, सॉरी पश्चिम से लेकर पूरब की तरफ देखेंगे पारदेशिक विभाजन। क्या देखेंगे? पारदेशिक विभाजन। वो किस तरह से? नदी घाटी के माध्यम से देखेंगे। अब पारदेशिक विभाजन क्या होता है सर? तो पारदेशिक विभाजन मतलब तुम्हारा हिस्सा कितना दूर, मेरा हिस्सा कितना दूर, उसका हिस्सा कितना दूर, ऐसा करते करते पार्ट बाय पार्ट बांट दिया गया। मान लीजिए किसी कॉलेज में दो लड़कियां हैं, मान लीजिए कोई चिंकी कोई पिंकी है, मान लीजिए उसका हेड कौन है? टीचर है, मालिक सबका। तो चिंकी बोलती है सर क्लास तो आपका है सर, हमारा जगह कितना दूर है सर, हमारा बेंच कहाँ पर है, हम कहाँ तक बैठेंगे सर? तो पिंकी बोलती है हमारा भी जगह कहाँ है सर, हमारा बेंच किधर है, हम किधर बैठे, वो किधर बैठे। तो उसी तरह से पारदेशिक विभाजन हिमालय का भी किया गया। हिमालय को मान लीजिए आप टीचर, उस टीचर अंदर क्लास में किसको कहाँ बैठाए, यही समझना है पारदेशिक विभाजन में। तो टीचर जिस तरह हम लोग को बांट देता है कि चिंकी तुम उधर तरफ बैठो, पिंकी तुम उधर तरफ बैठो, उसी तरह हिमालय को भी पारदेशिक विभाजन में बांटा गया है और चार तरह से बांटा गया पारदेशिक विभाजन में हिमालय को। इस हिमालय को चार तरफ से बांटा गया है, एक दो तीन, एक दो तीन चार, चार पार्ट में बांटा गया है। तो हिमालय को चार पार्ट में बांटा गया, किसने बांटा था उसका नाम जान लीजिए, सर बुराड। सर बुराड ने चार भागों में हिमालय को पारदेशिक विभाजन किया, जिसमें से पहला पार्ट का नाम है पंजाब हिमालय, दूसरा का नाम है कुमायूं हिमालय, तीसरा का नाम है नेपाल हिमालय, और नेपाल हिमालय में हमारा का माउंट एवरेस्ट है, और लास्ट में बच गया असम हिमालय।
अब पंजाब हिमालय को भी बांटा है, किसने बांटा है? नदियों ने बांटा है। तो पंजाब हिमालय का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? सिंधु नदी से लेकर सतलज नदी के बीच है। कुमायूं हिमालय का विस्तार सतलज नदी से स्टार्ट होकर काली नदी के बीच में समाप्त होती है। फिर नेपाल हिमालय का काली नदी से स्टार्ट होती है तो तीस्ता नदी में ख़त्म होती है। फिर असम हिमालय तीस्ता नदी से स्टार्ट होती है और दिहांग यानी कि ब्रह्मपुत्रा नदी पर ख़त्म होती है। इस तरह से हमारे लोग का सर बुराड ने पारदेशिक विभाजन हिमालय का किया था चार पार्ट में। तो दोस्तों, हिमालय की जानकारियाँ आपके साथ में लाया, मैं आपके साथ साझा किया। तो आपको ये सेशन कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अपने नए दोस्तों को शेयर कीजिए। यदि आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियो आपके पास फटाक से पहुंचे। कैसे पहुंचे दोस्तों? फटाक से पहुंचो। Thank you, bye bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।